गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा अतर सिंह और हम आपकी वर्कशीट नंबर 19 करेंगे, जिसका सब्जेक्ट है social science, क्लास आपकी टेंथ है और ये आपकी आज की 21 अगस्त की वर्कशीट है। तो बच्चों, अभी तक हम रिसोर्सेज में क्या-क्या पढ़ चुके हैं। रिसोर्सेज क्या होते हैं? जो भी चीज़ हमारी ज़रूरत को पूरा करे, हमारी आवश्यकताओं को पूरा करे, वो क्या कहलाती है? रिसोर्स कहलाती है। उसके बाद हमने पढ़ा type of resources, renewable, non renewable, biotic, abiotic, ठीक है। उसके बाद हमने ओनरशिप के बेसिस पे पढ़ा, प्राइवेट था, पब्लिक था। उसके बाद हमने ये देखा कि जो रिसोर्सेज हैं वो उनका कंजर्वेशन बहुत ज़रूरी है। तो आज हम सोयल इरोजन के बारे में पढ़ेंगे। पिछली वर्कशीट में हमने टाइप ऑफ सोयल्स पढ़े थे, ठीक है, जिसमें हमने जाना था कि कौन-कौन सी प्रकार की मिट्टी भारत में पाई जाती है, सोयल पाई जाती है, जैसे कि एलुवियम सोयल था एंड आपका ब्लैक सोयल था, रेड एंड येलो सोयल था, लेटराइट सोयल था। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ब्लैक सोयल को किसी दूसरे नाम से जाना जाता है, वो दूसरा नाम क्या है, ठीक है। तो चलिए, the denudation of the soil cover subsequent washing down is described as a soil erosion. अब पहली बात तो ये बताओ सोइल इरोजन होता क्या है। सोइल इरोजन क्या होता है ना कि जो ऊपर वाली परत होती है ना वो उतरती जाती है, यानी कि वो कट छट जाना, उसका बह जाना एक तरीके से, ठीक है, उसको सोइल इरोजन कहते हैं। The process of soil formation and erosion go on simultaneously. ये कह रहे हैं कि इरोजन हो, हो रहा होता है और फॉर्मेशन साथ के साथ चलता रहता है, क्योंकि देखो विंड है, है ना, पानी है, ये सारी बारिश हुई तो वो साथ के साथ मतलब बहती भी रहती है लेकिन बनती भी रहती है। लेकिन छोटी सी बहुत पतली सी लेयर बनने में भी लाखों करोड़ों साल लग जाते हैं मिट्टी को बनने में, ठीक है। There is a balance between two. अगर बैलेंस है तो सोइल इरोजन नहीं होगा, लेकिन अगर बैलेंस बिगड़ जाए, यानी कि सोइल इरोजन वाले जो, अ, कंपोनेंट्स हैं वो बढ़ जाएं, तो सोइल क्या होगी, ज़्यादा खराब होगी। अब बात आगे चलते हैं। Sometimes this balance is disturb due to human activity. और ये बैलेंस क्या होता है, कई बार ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से बिगड़ जाता है। जैसे डिफोरेस्टेशन, लोग पौधों को काट देते हैं। अब पौधों का काम क्या होता है कि मिट्टी को ना नीचे से मिट्टी की जो जड़ें होती हैं वो उसको पकड़ के रखती हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे बात करते हैं ओवर ग्रेजिंग से, कंस्ट्रक्शन से, माइनिंग से, इन सब चीज़ों से सोइल का इरोजन होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि सोइल का इरोजन किस किस वजह से होता है, डिफोरेस्टेशन से होता है, ओवर ग्रेजिंग से होता है, कंस्ट्रक्शन और माइनिंग से होता है। वाइल नेचुरल फोर्सेस, अभी तक तो हमने बात की दो तरीके की, जब भी आप लिखेंगे तो दो पॉइंट्स में लिखेंगे क्योंकि आपकी टेंथ क्लास है, तो जितना ज़्यादा आंसर को आप पॉइंट्स में लिखेंगे वो उतना ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। तो देखो ह्यूमन एक्टिविटी के लिए क्या रह गई, deforestation, overgrazing, construction and mining. अब बात करते हैं नेचुरल फोर्सेस की। नेचुरल फोर्सेस के लिए आपकी आ जाएगी wind, glacier and water lead to soil erosion. तो चलिए यहाँ पे देखिए, अब टाइप ऑफ सॉइल इरोजन, हमने अभी क्या पढ़ा कि किस किस की वजह से सॉइल इरोजन होता है। नंबर वन ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, दूसरा नेचुरल फोर्सेस की वजह से। अब टाइप मतलब सॉइल इरोजन का भी टाइप है। यहाँ पे गलीज देखो, गलीज क्या होता है, बहुत ज्यादा जो वाटर होता है ना, चंबल की घाटियों से कभी गुजरोगे ना मध्य प्रदेश से, तो आपको दिखाई देगा, ठीक है। The running water cut through the clay soil and make deep channels as a gully, यानी कि क्या होता है कि इस तरीके से ना बहुत बड़े-बड़े रास्ते से बन जाते हैं, चैनल्स बन जाते हैं जमीन, अ, मतलब मिट्टी को फाड़ के। The land become unfit for cultivation, ठीक है, और वो जो लैंड होती है उसमें आप कृषि नहीं कर सकते, कल्टीवेशन नहीं कर सकते, और उसको एज ए बैड लैंड भी बोला जाता है। तो गलीज के द्वारा, गलीज के द्वारा जो इरोजन होता है, ठीक है, उससे एक तो डीप चैनल बन जाते हैं, ठीक है, और उसके बाद वो लैंड क्या कहलाती है, बैड चैनल, बैड लैंड कहलाती है, ठीक है। In the Chambal basin such lands are called ravines. Chambal में इसको रेविन्स कहा जाता है। चंबल में इसको क्या कहा जाता है, रेविन्स कहा जाता है। तो आप यहाँ पे ये वर्ड याद रखेंगे क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बनता ही बनता है। गुलीज के लिए deep channel, bad land and ravines, चार वर्ड याद रखने हैं। जब भी गुलीज आएगा तो डीप चैनल, बैड लैंड और रेविन्स। अब आगे चलते हैं शीट इरोजन। शीट इरोजन क्या होता है, जहाँ पे बहुत ज्यादा पानी होता है ना, तो जो मिट्टी है ना पूरी शीट की शीट में बहती है। ऐसा लगता है पानी इस तरीके से बहता है कि पूरी शीट की शीट की फॉर्म में जो पानी है वो मिट्टी को बहा कर लेकर जा रहा है। Some time water flow as a sheet over large area down a slope. In such cases the top soil is washed away. ऐसे केसेस में जो टॉप सोइल होती है वो क्या हो जाती है, बह जाती है। This is known as a sheet erosion. इसको शीट इरोजन, लेकिन शीट इरोजन हो किसकी वजह से रहा है, वाटर फ्लो की वजह से, ठीक है। तो इसमें शीट इरोजन में वाटर फ्लो और शीट इरोजन दो वर्ड याद रखने हैं, ठीक है। विंड इरोजन, विंड बहुत तेजी से ब्लो करती है तो जो सोयल होती है नीचे से लूज ऑफ हो जाती है और sloping land known as a wind erosion, ठीक है। अब डिफेक्टिव मेथड ऑफ फार्मिंग, कई बार जो फार्मर्स होते हैं वही जो मेथड अपनाते हैं वो डिफेक्टिव होते हैं, वो अच्छे नहीं होते हैं, जिससे कि सोइल इरोजन होता है। Soil erosion is also cause due to defective method of farming, plowing in a wrong way, that is up and down slope from channel for a quick flow of water leading to soil erosion. Soil is the most important renewable natural resource. कैसा है? रिन्यूएबल। ध्यान रहे कैसा सोर्स है, रिन्यूएबल है। It takes millions of years to become a few centimetre of soil. इतने सारे साल लग जाते हैं जस्ट थोड़ी सी सेंटीमीटर ऑफ सोइल बनने में।
Over use leads to degradation और जो ओवर यूज है वो डिग्रेडेशन की तरफ लेकर जाता है, उसकी क्वालिटी घट जाती है, उपजाऊ शक्ति घट जाती है। Therefore it is necessary to be protected इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम क्या करें, हम मिट्टी को बचा कर रखें, उसका संरक्षण करें। अब वो मेथड क्या है कंजर्वेशन के, सोइल कंजर्वेशन के? हमें क्या करना चाहिए, पहली बात तो हमें पेड़ लगाने चाहिए। पेड़ लगाने से जो मिट्टी है वो क्या होगी, वो जो जड़ें हैं मिट्टी को अपने एक साथ रखती हैं तो वो बहेगी नहीं। काउंटर प्लोइंग करनी चाहिए, स्ट्रिप क्रॉपिंग करनी चाहिए, यानी कि एक एक स्ट्रिप में एक फसल, दूसरी स्ट्रिप में दूसरी फसल, स्ट्रिप क्रॉपिंग होनी चाहिए। फिर शेल्टर बेड्स बेड्स लगानी चाहिए, यानी कि जो हवा वाला एरिया है वहाँ पे हमें कुछ बड़े बड़े पौधे लगा देने चाहिए बीच में, ठीक है। तो चलो अभी बात करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर की। Write your view on method of soil conservation. वही सब चीज़ें लिखनी है जो अभी हमने पढ़ी हैं आपको, वही कि आपके मेथड कौन कौन से हैं कंजर्वेशन के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे मेथड से। फर्स्ट क्वेश्चन है write your views on method of soil conservation. यहाँ पे देखेंगे afforestation, contour ploughing, strip cropping, shelter belts, ठीक है। अब चलते हैं next. Describe the type of soil erosion. Type of soil erosion में हमें वही लिखना है। गुलीज क्या था, डीप चैनल से कट होती है, और क्या बताया था मैंने, बैडलैंड कहलाती है, है ना, और रेविंस भी बोला जाता है इसको। ओके, अब चलते हैं शीट इरोजन पे। Water flows as a sheet over large down a slope and top soil is washed away, और जो टॉप सोइल होती है वो बह जाती है। Wind erosion, wind blow loose soil of flat और sloping land known as a wind erosion. अब defective method of farming, ploughing in a wrong way. Okay बच्चा, अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Make a list of causes which are responsible for soil erosion in your area. आपको आ, वो मेथड लिखने हैं जो जिनसे वो कॉजेज लिखने हैं जिससे आपके एरिया में सोइल इरोजन होता है। तो देखो वही है, ड्यू टू ह्यूमन एक्टिविटी में डिफोरेस्टेशन हो जाता है, ओवर ग्रेजिंग होती है, कंस्ट्रक्शन और माइनिंग की वजह से क्या होता है, सोइल का इरोजन होता है। अब नेचुरल फोर्सेस की वजह से wind, glacier and water lead to soil erosion, ठीक है। तो ये मेथड थे आपके सोइल इरोजन के। आई होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। याद करने का भी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स को आप मार्क करते जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you, have a nice day, may God bless you. अच्छे से पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो।